Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। assistant professor रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन हम कवर करेंगे इस वीडियो में। यहाँ पर जो सैलरी स्ट्रक्चर है, सब्जेक्ट्स है, एसेंशियल क्वालिफिकेशन और बाकी की सभी डिटेल्स कवर करते हैं। आगे आगे बढ़ेंगे, सभी डिटेल्स कवर करेंगे, लेकिन इसके पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। साथ ही साथ मैंने अपने Facebook group, टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम भी सेटअप की हुई है। यहाँ पर फ्री में एडवर्टीजमेंट्स मैं शेयर करती हूँ, आप फ्री में जाकर देख सकते हैं। ये एडवर्टीजमेंट्स डिफरेंट न्यूज़पेपर से कलेक्ट की गई होती है, कलेक्शन होती है न्यूज़पेपर्स की, या फिर बहुत सारे ऑफिशियल वेबसाइट पर भी कुछ अवेलेबल हो अच्छी चीज़ जिनकी मैं वीडियोज़ नहीं बना पाती हूँ तो उनको मैं डायरेक्टली आपके लिए Facebook group, टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम पर शेयर कर देती हूँ। आप इनको पढ़ सकते हैं, पढ़ के अगर आपके लिए सुटेबल है तो दिए गए तरीके से एडवर्टीजमेंट में मेंशन तरीके से एप्लीकेशन डाली जा सकती है। तो ये सारे जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं सारे जॉब्स मैं डेली बेसिस पर शेयर कर रही हूँ, अलग अलग न्यूज़पेपर की कलेक्शन होती है ये। आप चाहें तो फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन हो जाएं Facebook group, टेलीग्राम चैनल और इंस्टाग्राम, सभी के लिंक्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। फिलहाल जो हम नोटिफिकेशन कवर करेंगे उसमें पोस्ट हैं Hindi, Sanskrit, number of post सामने लिखे हुए हैं, Sanskrit, economics, English, MBA, computer science, mathematics, education, sociology, anthropology, statistics, ये इतने सारे सब्जेक्ट्स हैं। वॉक इन इंटरव्यू है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ उड़ीसा की तरफ से गेस्ट फैकल्टी के लिए है। तो, तो ये जो है गेस्ट फैकल्टी पोजीशन है, परमानेंट पोस्ट्स नहीं है। परमानेंट पोस्ट जो भी एक आए थे, एक दिल्ली यूनिवर्सिटी से काफ़ी सारी वैकेंसीज आई, उसकी मैंने वीडियो बनाई हुई है। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से एक बहुत सारे पोस्ट आए, वो भी वीडियो मैंने कवर की हुई है। बाकी जो अभी assistant professor के परमानेंट पोस्ट्स आ रहे हैं उनमें एक एक या दो दो सीट्स ही हैं, इसलिए मैंने उनको कवर नहीं किया क्योंकि हार्डली वन या टू सीट्स हैं ज़्यादातर जगह पे। इलाहाबाद यूनिवर्सिटी और दिल्ली यूनिवर्सिटी की मैंने कवर की हुई है। तो ये फिलहाल जो अभी है ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ उड़ीसा से है, बट ये गेस्ट फैकल्टी के लिए सेवन अक्टूबर, एट अक्टूबर, नाइन अक्टूबर को आप वॉक इन इंटरव्यू के लिए जाना है। अभी जो क्वालिफिकेशन की डिटेल है वो ENGINEERING SUBJECTS के लिए पहले हम कवर करेंगे क्योंकि उसमें NET SET की रिक्वायरमेंट नहीं है। Essential qualification for computer science, B B Tech and M E M Tech होना चाहिए, फर्स्ट, फर्स्ट क्लास होना चाहिए किसी एक जगह पे, या तो आपने बी बी टेक में फर्स्ट क्लास किया या एम ई एम टेक में, या दोनों जगह पे, तो आप एप्लीकेशन कंप्यूटर साइंस के लिए दे सकते हैं। बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के लिए मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, और दो साल की प्रोफेशनल एक्सपीरियंस। ज़रूरी नहीं है कि आपने टीचिंग की है, लेकिन MBA के बाद आपने कहीं पर पढ़ाया हो तो फर्स्ट क्लास MBA होना चाहिए और दो साल की वर्क एक्सपीरियंस होनी चाहिए, या फिर अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस नहीं है तो PhD होनी चाहिए। <clears throat> बाकी सब्जेक्ट्स के लिए NET SET है, सैलरी क्या है वो भी हम देख लेते हैं। जैसे कि फिजिकल साइंस के लिए post graduate degree in physical science, physics, chemistry with 55% marks and MA degree. तो पेडागोजी में अगर पेडागोजी के लिए अगर आप एप्लीकेशन डालेंगे तो पेडागोजी के लिए, अदरवाइज बाकी सब्जेक्ट्स में NET SET होना चाहिए, 55% मार्क्स होनी चाहिए, मास्टर्स डिग्री में NET SET होनी चाहिए, या फिर अगर NET SET नहीं है तो जुलाई 11 2009 के पहले, नाइन, नौ के पहले, 2009 के पहले अगर आपने PhD में रजिस्टर किया हुआ है तो उन कैंडिडेट को NET या SET से एग्जाम्प्ट किया जाएगा। कंडीशनल कि आपकी PhD डिग्री जो आप होल्ड कर रहे हैं वो A B C D E points में जो पॉइंट्स मेंशनड है वो क्राइटेरिया आपकी PhD डिग्री फुलफिल कर रही हूँ, तो फिर आप NET SET से एग्जाम्प्टेड रहेंगे। तो <clears throat> यहाँ पर एक पॉइंट लिखा, PhD degree shall be mandatory qualification for direct recruitment to the post of. तो फिलहाल तो ये लागू, अ, अभी इसके लिए जो, अ, नोटिफिकेशन एक नई आ रही है अनऑफिशियली कि फ़िलहाल रिलैक्सेशन दे दी गई है, PhD को मैंडेटरी नहीं किया गया है, तो जिनके पास NET SET है वो भी वॉक इन इंटरव्यू में जा सकते हैं। और कुछ सब कंप्यूटर साइंस के लिए NET SET की ज़रूरत नहीं है, MBA के लिए भी NET SET की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से है। सैलरी की बात अगर कर लेते हैं तो सैलरी यहाँ पर लिखी हुई है, अ, 1500 रुपीज़ पर लेक्चर मिलेगी, और जो कि मैक्सिमम अगर मंथली कैलकुलेट किया है तो मैक्सिमम 50,000 तक पेमेंट हो सकती है। प्योरली टेम्पररी बेसिस पर है ये, और इसके बाद टी ए डी ए नहीं दी जाएगी। बाकी की टर्म्स एंड कंडीशंस आप पढ़ लें, कहाँ पर है ऑफिशियल वेबसाइट एक बार देख लेते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट पर मैं रिक्रूटमेंट सेक्शन में हूँ। रिक्रूटमेंट सेक्शन में walk in interview for empanelment of guest faculty, view PDF, PDF, detailed advertisement, application form. अच्छी तरीके से पढ़ने के बाद आप खुद भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पढ़ें। अगर मुझे बताने में मेरी तरफ से कोई एरर हो गई है या कुछ पॉइंट्स मिस हो गए हैं तो उनको आप अच्छी तरीके से पढ़ के समझने के बाद ही वॉक इन इंटरव्यू के लिए अपीयर हो। आप सभी का best wishes, thank you very much. बाहर के कैंडिडेट भी बिल्कुल अपीयर हो सकते हैं, बट क्योंकि ये वॉक इन इंटरव्यू है और काफ़ी कम वक्त है तो इसके हिसाब से, अदरवाइज सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में किधर कहीं से भी कैंडिडेट आकर अपीयर हो सकते हैं वॉक इन इंटरव्यू के लिए, या एप्लीकेशन डाली जा सकती है ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी।